आप जैसे कपड़े खरीदने गए, आपने कहा शर्ट कितने की? उसने कहा बारह सौ रुपए की। आपने कहा भैया बारह सौ रुपए की मैं नहीं ले सकता, मेरी क्षमता नहीं है, बहुत ज्यादा है, आपके हिसाब से बारह सौ रुपए बहुत ज्यादा है। फिर उसने एकदम से प्राइस बहुत गिरा दिया कि अच्छा तू बारह सौ को बहुत ज्यादा बोल के रिजेक्ट कर रहा था ना, ले पांच सौ रुपए दे दे, आधे कर दिए, आधे से भी कम। अब तुम्हारे ऊपर एक दबाव हुआ कि तुम मना क्यों कर रहे थे, ज्यादा था, अब तो कम कर दिया मैंने, अब तो लो। तो लेने का प्रेशर, एक्चुअल कीमत पांच सौ ही थी, बट शुरू में ही पांच सौ बता देता तो आप मना कर सकते थे। उसके बाद वो पांच सौ से कम क्या करता। उसने पहले तो इतनी ज्यादा कीमत बताई कि तुम्हारे मुंह से एक सेंटेंस निकला कि कीमत ज्यादा है इसलिए नहीं ले रहा हूं, नहीं तो ले लेता। तो फिर वो बोलता बबलू हमने जानबूझ के बहुत ज्यादा बताई थी ताकि तुम ये वाला रीजन दो, उस रीजन के प्रत्युत्तर में हम उसके प्राइस को कम करेंगे और फिर तुमसे पूछेंगे अब बताओ अब क्या रीजन है ना लेने का। एक्चुअल कीमत पांच सौ ही थी, उनने कोई डिस्काउंट नहीं दे दिया आपको। पूरा खेल psychology का है, एक प्रेशर बन जाता है ना कि अब क्यों मना कर रहे हो। क्लियर? या कई बार आपने देखा होगा दुकानदार आपसे बोलते चलो आप बता दो कितने दोगे। अब आप सोचते हो यार बारह सौ तो इसने मांगे, अब मैं दो सौ तो नहीं बोल सकता ना, ज्यादा ग्यारह सौ, हजार, नौ सौ, आठ सौ, सात सौ, इसके नीचे बोलने का तो तुम्हारी भी हिम्मत नहीं होगी। तुम बोलोगे अरे आठ सौ में दे दो। हो सकता है तुम्हारी औकात पांच सौ ही रुपए की थी, बट चूंकि प्राइस इतना ज्यादा था तो उसको कम कम कर, कर, करवा करवा के कितना ले आओगे, समझ रहे हो? ये एक तरीका होता है इतने सारे आधारों पर आपको घेरने का, एक दबाव क्रिएट करने का। इसको बोलते हैं डोर इन द फेस।